कल मैंने एक वीडियो बनाया था best test series for NEET 2024, जिसमें मैंने केयरफुली जितने भी अवेलेबल ऑप्शंस हैं, जितने भी इंस्टीट्यूट्स के टेस्ट सीरीज हैं, उसको एनालाइज करके एक डिटेल रिपोर्ट आपके साथ शेयर किया था कि किस इंस्टीट्यूट का टेस्ट सीरीज आपको अटेम्प्ट करना चाहिए और जो बच्चे टेस्ट सीरीज नहीं खरीद पा रहे हैं उनके लिए फ्री रिसोर्सेज के बारे में भी बताया था। अगर आपने वो वीडियो नहीं देखा है तो डिस्क्रिप्शन में उसका लिंक है, कमेंट में भी उस वीडियो का लिंक मैंने पिन कर दिया है, उस वीडियो को जाके जरूर देखिए, उससे आपको क्लैरिटी मिल जाएगी कौन सा टेस्ट सीरीज में आपको इन्वेस्ट करना चाहिए अपना टाइम और अपना पैसा। और पैसे से ज्यादा इंपॉर्टेंट है टाइम, मतलब ठीक है। आज के वीडियो में हम बात करेंगे बेटा कि आप अभी किसी टेस्ट सीरीज आपने दिया होगा या आपके मॉक टेस्ट के नंबर बिल्कुल नहीं बढ़ रहे, या अगर आपने टेस्ट सीरीज अभी तक नहीं भी दिया है तो कैसे आप जब टेस्ट सीरीज दें तो किन बातों का ध्यान रखें। पर वीडियो शुरू करने से पहले मैं एक इंपॉर्टेंट अनाउंसमेंट बता दूं। मैं रोज ये बात बोल रहा हूं, मैं आपको प्रिपेयर कर रहा हूं बेटा। सेकेंड ऑफ अक्टूबर से हमारी वन शॉट सीरीज स्टार्ट हो रही है फिजिक्स केमिस्ट्री biology की। कल अक्टूबर का डिटेल प्लान मैं शेयर कर दूंगा, तो अगर आप इस चैनल पे नए हैं तो इस चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए और बेल आइकन दबा दीजिए। चलिए, इस वीडियो को हमने तीन पार्ट में डिवाइड किया है। पहला पार्ट मॉक टेस्ट आपको अटेम्प्ट कैसे करना है, दूसरा पार्ट मॉक टेस्ट आपको एनालाइज कैसे करना है, और तीसरा पार्ट उस मॉक टेस्ट को आप रिवाइज कैसे करें। तो चलिए वीडियो की शुरुआत करते हैं सबसे पहले पार्ट से, that is how to attempt mock test. भाई ठीक है, बताइए कैसे अटेम्प्ट करना है आपको मॉक टेस्ट। तो बेटा सिंपल सा चीज है, कुछ चीजें आपको ध्यान में रखनी है। आपको एक ऑफलाइन मॉक टेस्ट लेना है, ठीक है। उसके बाद इसमें ओएमआर होना चाहिए, ठीक है। जब भी आप मॉक टेस्ट दें एक offline with OMR mock test दें। दूसरा कि ढाई बजे के टाइम इंटरवल पे ही दें, ताकि आपका ब्रेन अभी से एग्जाम साइकिल के हिसाब से कोरिलेट कर पाए। और तीसरा, वीक में एक टेस्ट से ज्यादा ना दें। मतलब अभी तो मैं रेकमेंड करूंगा वन टेस्ट इन फिफ्टीन डेज, है ना। अभी बहुत अर्ली है मॉक टेस्ट देने के लिए, तो अगर आपका syllabus thirty to fifty percent खत्म है तभी आप मॉक टेस्ट देना शुरू कीजिए, नहीं तो अभी चैप्टर वाइज जो तुम टेस्ट पेपर या डीपीपीज कर रहे हो that is more than sufficient. तो वन टेस्ट इन फिफ्टीन डेज अभी कीजिए। नवंबर से इसको वंस अ वीक कर लीजिए और जनवरी से आप इसको ट्वाइस अ वीक कर सकते हैं, ठीक है। अच्छा, अब बोलोगे सर हमें अटेम्प्ट कैसे करना है आखिर मॉक टेस्ट, क्या क्या चीजों को ध्यान में रखना है। तो बेटा जैसे आप NEET का पेपर अटेम्प्ट करते हो ना, वैसे ही पैटर्न पे आपको मॉक टेस्ट अटेम्प्ट करना चाहिए। क्या सर? सबसे पहले आप biology कीजिए, ठीक है, उसके बाद आप केमिस्ट्री कीजिए, यही हैबिट मेंटेन कीजिए, ठीक है, और उसके बाद आप फिजिक्स कीजिए, ठीक है।
कोशिश कीजिए कि आप अपना पूरा मॉक टेस्ट का जो टाइम फ्रेम रखें वो 2.5 आवर्स का रखेंगे। मुझे पता है कि आपको एग्जाम में 3 घंटे 20 मिनट मिलता है, बट आप उसमें एक मैथमेटिकल कैलकुलेशन डालिए कि आप परेशान होंगे, आप एग्जॉस्टेड रहेंगे, तो आप अपना टाइम फ्रेम यहाँ पे थोड़ा कम कर लीजिए, क्योंकि आप अपने घर के कन्वीनियंस में एग्जाम दे रहे हैं। तो जब भी आप मॉक टेस्ट 3 घंटे 20 मिनट का हो, आप अपना जो टाइम लिमिट है 2.5 आवर्स का ही रखिए और कोशिश कीजिए उन्हीं 2.5 घंटे में आप पूरा पेपर सॉल्व करें, ठीक है। तो आपने एग्जाम पैटर्न के फॉर्म में आपने एग्जाम दिया, ठीक है, ओएमआर फिल किया, है ना, और उसके बाद आप उसकी एनालिसिस करते हैं, ठीक है। पेपर सॉल्व करते टाइम मैंने बताया है आपको पहले भी NEET का पेपर कैसे सॉल्व करते हैं, उन चीज़ों का ध्यान रखना है। क्या दो फेज में पेपर सॉल्व क्या करो। पहला फेज वन क्या है कि आपने ऐसे क्वेश्चन, जो क्वेश्चन आपका मान लो कि डायरेक्टली आपको आता है, एकदम 100% श्योर है, उन क्वेश्चंस को आपने सॉल्व कर दिया। जब भी क्वेश्चन सॉल्व कर रहे हो तो you should read all options, है ना, सारे ऑप्शन को आपने रीड करना है, ये चीज आपको ध्यान में रखना है, ठीक है। दूसरा, फिर आप फेज टू में आओगे कि आप कंफ्यूज हो, अगर आप दो ऑप्शन एलिमिनेट कर पा रहे हो, मतलब कि ये दो ऑप्शन नहीं है, तो दो ऑप्शन में तुक्का मार दो। अभी से आपको ये तुक्का मारना भी सीखना पड़ेगा। जितना प्रैक्टिस इन्फॉर्म्ड गेसेस आप यूज करने लगेंगे अभी, उतना आपका स्कोर इंप्रूव होगा। तो अभी एक्सपेरिमेंट करने का टाइम है, तुम्हें पता चल जाएगा हर टेस्ट के बाद कि तुम्हारा तुक्का कारगर है कि नहीं। तो अभी से ही साम दाम दंड भेद सब आपको लगाना है, ठीक है सर। हमने बात कर ली अटेम्प्ट कैसे करते हैं मॉक टेस्ट, ठीक है। आपने मॉक टेस्ट दिया, अब बहुत बच्चे कोचिंग इंस्टीट्यूट में जाके मॉक टेस्ट देते हैं, बहुत बच्चे आपका जो मॉक टेस्ट है वो आ, घर पे बैठ के ही देते हैं। तो दो चीज है कि भाई या तो आप कोचिंग इंस्टीट्यूट में दे रहे हो तो आपको मार्क्स मिल गया, बट फिर भी जो भी पेपर है आप मॉक टेस्ट का पेपर लो और उसकी करेक्शन खुद से लगाओ, ठीक है, लगाया। अब आपके कुछ क्वेश्चन गलत होंगे, जितने भी गलत हों, ठीक है। अब उसको आप सेग्रीगेट करो, कैसा गलती है, क्या सर डायरेक्ट फैक्चुअल गलती है, मुझे नहीं आता, बिल्कुल मुझे नहीं आता, ठीक है। दूसरा गलती हो सकता है कि मैंने सिली मिस्टेक किया, ठीक है, कि भाई अरे यार इसका ये होना चाहिए था, ओ शिट मैंने क्वेश्चन ढंग से नहीं पढ़ा, क्वेश्चन अंडरलाइन नहीं किया, नॉट नहीं देखा, एक्सेप्ट नहीं देखा, है ना। और तीसरा हो सकता है कि कॉन्सेप्चुअल एरर, ठीक है, यही तीन तरह के एरर होंगे आपको, ठीक है। और चौथा हो सकता है कि आपको सफिशिएंट टाइम नहीं मिला, सफिशिएंट टाइम नहीं मिला मतलब प्रॉब्लम या आपकी स्पीड में है, ठीक है सर। अच्छा, अभी के लिए, अभी के लिए इस पे हम लोग जनवरी पे आएंगे। अभी के लिए सफिशिएंट टाइम नहीं मिला वाला पार्ट को आप छोड़ दीजिए, कोई बात नहीं, टाइम नहीं मिला इसलिए नहीं कर पाए, नहीं तो मुझे वो क्वेश्चन आता था, कोई बात नहीं, बहुत अच्छी बात है, आप अभी के लिए इसको छोड़ सकते हैं। इसको हम जनवरी में रीडिस्कस करेंगे, है ना, तुम भी यही हो हम भी यही हैं, तो जनवरी में इस पे बात करेंगे, टाइम लिमिट पे, बाकी चीजों पे अभी फोकस कर लेते हैं, ठीक है। अगर आपने उस टेस्ट में कोई फैक्चुअल एरर किया है तो अनटिल नेक्स्ट टेस्ट उस फैक्चुअल एरर को, टॉपिक को पढ़ लो, उसके अराउंड जो टॉपिक है उसको पढ़ लो और उस क्वेश्चन को अपने एक कॉपी में डाल दो जिसको हम कहते हैं मिस्टेक नोटबुक, ठीक है। वो मिस्टेक नोटबुक आपके रिवीजन के लिए हेल्प करेगा, ठीक है। तो उस क्वेश्चन को और उसके अंडरलाइंग क्वेश्चन जो भी उसका फैक्चुअल पार्ट था, क्वेश्चन विथ सॉल्यूशन, आप अपने मिस्टेक नोटबुक में डाल दीजिए, ठीक है। सिली मिस्टेक आपने की है, कैलकुलेशन मिस्टेक, क्वेश्चन ढंग से नहीं पढ़ा, तो टाइप ऑफ सिली मिस्टेक, इस तरह का सिली मिस्टेक मैंने किया, उसका भी एक रिकॉर्ड रखिए। क्या होगा बेटा, जब आप सबकॉन्शियसली आपको पता होगा कि मैं इस तरह की गलतियां कर रहा हूं, और एग्जाम से पहले तुम देख के जाओगे कि देखो पिछले एग्जाम में मैंने ऐसी गलतियां की थी, इस एग्जाम में मैं ऐसी गलती नहीं करूंगा। अगर आप वो पार्ट पे फोकस रहते हैं तो आपके सिली मिस्टेक के चांसेस कम होंगे। तो अभी गलती करो, खूब सिली मिस्टेक करो, बट मेक न्यू मिस्टेक्स। ये नहीं कि पुरानी गलतियां ही दोहराओ, ठीक है। जब भी आप गलती करें मेक न्यू मिस्टेक्स, है ना, नई गलतियां कीजिए ताकि एग्जाम तक आते आते आप कोई भी गलती करने लायक ना रहें, मतलब कोई भी गलती ना करें आप, ठीक है। तीसरा और जो सबसे फोकस वाली चीज है, कॉन्सेप्चुअल एरर कर रहे हैं आप, मतलब कि आपका वो चैप्टर या वो सब टॉपिक ठीक से नहीं हुआ है, तो यहां पे फिर गो बैक एंड अगेन इसके डिटेल लेक्चर लगाओ, ठीक है। इस पे नीपा पोती से काम नहीं चलेगा, ये सर्जरी करना पड़ेगा यहाँ पे, फिर घाव को जड़ से खत्म करना पड़ेगा। तो कहीं भी अगर कॉन्सेप्चुअल एरर में फंस रहे हो तो जाइए डिटेल लेक्चर लगाइए और उस कॉन्सेप्ट को फिक्स कीजिए। ऐसे मुश्किल से मुश्किल आपके ना बेटा सौ कॉन्सेप्ट होंगे और हर टेस्ट में आपके चार कॉन्सेप्ट फिक्स हो जाएंगे। सौ से ज्यादा कॉन्सेप्ट में तुम नहीं अटकोगे। तो धीरे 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 जब दिसंबर जनवरी तक तुम आओगे तो तुम इन कॉन्सेप्ट में परिपूर्ण हो जाओगे और ये कॉन्सेप्चुअल एरर जो है तुम्हारा ये जीरो हो जाएगा, ठीक है। फैक्चुअल एरर फिर भी तुम्हारा रट्टाफिकेशन वाला पार्ट थोड़ा फिर भी आगे तक चलेगा, बट ये कॉन्सेप्चुअल एरर जीरो हो जाएगा। जनवरी तक आते आते तुम्हारा सिली मिस्टेक जीरो हो जाएगा, ठीक है। और उसके बाद फैक्चुअल एरर पे तुम जैसे जैसे पढ़ते रहोगे तो ये भी एरर जीरो हो जाएगा और आपका कंसिडरेबल स्कोर नहीं कुछ भी तो 200 प्लस मार्क्स बढ़ जाएगा आपके करंट टेस्ट में। तो अगर मान लो कि तुम अभी टेस्ट में 300 मार्क्स ला रहे हो तो धीरे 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 करते करते तुम 500 550 मार्क्स लाने लगोगे। फुल टेस्ट की बात कर रहा हूं मैं, यूनिट टेस्ट में और ज्यादा नंबर आएंगे, ठीक है। अब 550 से 650 के जंप के लिए आपको फिर यहां पे सब कुछ मैटर होगा। फिर एक और फैक्टर यहां आ जाएगा, सिग्निफिकेंट सफिशिएंट टाइम नहीं मिल रहा आपको, तो फिर वहां पे हम स्पीड पे काम करेंगे, वहां पे हम ऑप्शन एलिमिनेशन पे काम करेंगे और वहां पे हम देखेंगे कॉन्सेप्चुअल क्लैरिटी को तुरंत इंप्लीमेंट कैसे करें, उस पे काम करेंगे। तो वो सेकंड फेज में करेंगे। अभी फेज वन में आपको ये पार्ट करना है टिल जनवरी। जनवरी में फिर हम बात कर लेंगे ये वाले पार्ट की, ठीक है। अगर कोई बच्चा अभी भी साढ़े पांच सौ पे स्टक है तो कमेंट सेक्शन में मेंशन कीजिए, मैं उनके लिए अलग से अभी के लिए ही वो वीडियो बना दूंगा कि साढ़े पांच सौ से साढ़े छह सौ, सात सौ का जंप कैसे लेना है, ठीक है। ऑन दैट नोट मैं वीडियो को एंड कर रहा हूं बेटा। आपको मैं कुछ सैंपल फ्री टेस्ट अभी जो कि आप टेस्ट दे पाए, कुछ फ्री टेस्ट मैं अपने टेलीग्राम चैनल T dot M E slash anand mani zero zero one पे शेयर करता हूं, ठीक है। इसको हम लोग डायग्नोस्टिक टेस्ट बोलेंगे और ये टेस्ट क्या करेगा, ये टेस्ट आपको अभी प्री इवैल्यूएशन कर लेगा आपका कि आपके चलो 100 नंबर ही आ रहे कोई बात नहीं, आपके 50 ही आ रहे कोई बात नहीं, और हर मंथ आप एक फुल टेस्ट दे के देखिए कि क्या आपका नंबर हर महीने 100 नंबर कम से कम बढ़ रहा है। तो जैसे आप अक्टूबर महीना जब खत्म करेंगे तो आप देखोगे अगर आपके अभी 200 आ रहे हैं तो 300 आने लगेंगे, 300 आ रहे हैं तो 370 आने लगेंगे, है ना। वैसे आपका धीरे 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 स्कोर बढ़ता रहेगा और जनवरी तक हमें इस हालत में आना है कि हम मॉक टेस्ट में 550 प्लस मार्क्स ला रहे हों, ताकि हम अगर फुल टेस्ट की नीट एग्जाम पैटर्न की बात करें तो 610 620 नंबर हमारे आ रहे होंगे और फिर यहां से 650 का सफर हमको तय करना है। तो धीरे धीरे ग्रेजुअली लैडर सिस्टम से हम नीट एग्जाम फोड़ेंगे। सेकेंड अक्टूबर वाले कोर्स के लिए रेडी हो तो मैं रोज तुम्हें डलवा रहा हूं कमेंट सेक्शन में sprint ready, sprint ready, sprint ready. Comment section में मेंशन कर दीजिए, अपने आप को प्रिपेयर कीजिए क्योंकि अक्टूबर आपके लिए बड़ा भारी भरकम और ओवरवेलमिंग महीना होने वाला है। कल मैं अक्टूबर स्टडी प्लान आपको डिटेल से बता दूंगा, ठीक है। On that note I am ending video. Video पसंद आए वीडियो को लाइक कीजिएगा, चैनल को सब्सक्राइब कीजिए, बेल आइकन दबा दीजिए ताकि आप कोई नोटिफिकेशन मिस ना करें। मिलते हैं अगले वीडियो में। Take care, bye bye and have a great day. Thank you.